असर की नमाज पढ़कर वली और उसके बाबा जान घर आए तो बाबा जान ने इससे कहा,
वली बेटा, मेरी तबीयत आज कुछ ठीक नहीं। आप बाजार से सब्जियां और कुछ ज़रूरी चीज़ें ले आएं। आपकी अम्मी जान खाना बनाएगी।
ठीक है बाबा जान, आप आराम कर लें, मैं चला जाता हूँ।
ये कहकर बाबा जान ने सामने टेबल पर पड़ा ग्रोसरी बास्केट और पैसे उठाकर वली को थमा दिए। वली घर से निकलकर बाजार की तरफ चल पड़ा। वो बाजार में एक रेड़ी वाले से सब्जी लेने खड़ा था जब इतने में चचा जुल्फ़िकार अपने दो बेटों के साथ वहाँ पर आ गए, जो कि वली के पड़ोसी थे। वली भाई ने इन्हें देखकर फ़ौरन सलाम किया।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू चचा।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसे हैं चचा? घर पर सब ठीक हैं?
सब ठीक हैं, तुम सुनाओ कैसे हो?
अल्हम्दुलिल्लाह चचा।
इनके बातों के बीच चचा के बेटे शाहिद ने अपने छोटे भाई शहीर का हाथ पकड़ा और थोड़ा आगे फलों वाली रेड़ी के पास चले गए। चचा ने एक नज़र उन्हें जाते हुए देखा, लेकिन वापस रेड़ी वाले की तरफ मुतवज्जे हो गए। वली भाई भी सब्जियां लेकर आगे फलों वाली रेड़ी की तरफ बढ़ गए। अभी वो रेड़ी वाले से फल तोलने का कह ही रहा था जब चटाख की सी आवाज़ सुनाई दी। इसने पलट कर देखा तो शहीर ने शाहिद को एक ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा था। शाहिद कुछ देर मुंह पर हाथ रखे इसे देखता रहा, फिर अचानक इसका चेहरा सुर्ख हो गया और वो शहीर की तरफ बढ़ा। शहीर ने फौरन ही इसके आगे पांव रखा तो वो इसके पैर में अटक कर उल्टे मुंह गिर पड़ा। जब फिर से गुस्से में उठा और शहीर की तरफ लपका। शहीर आगे आगे भागने लगा और जाकर सब्जियों वाली रेड़ी के पीछे खड़ा हो गया। जैसे ही शाहिद इसकी तरफ बढ़ा और इसने टमाटर उठा उठा कर शाहिद को मारने शुरू किए, जिनमें कई तो शाहिद को लगकर टूट गए और इसके कपड़ों पर दाग बन गए।
हाय अल्लाह, मेरी सब्जियां, ये तावान कौन भरेगा?
बाजार में मौजूद लोग ये तमाशा देख रहे थे और जुल्फ़िकार चचा के औसान खता हो गए थे। सारे लोग जुल्फ़िकार चचा को कह रहे थे कि अपने बच्चे को पकड़ें, लेकिन दोनों बच्चे जुल्फ़िकार चचा के कंट्रोल में आ ही नहीं रहे थे। लोग इस सिचुएशन पर पेट पकड़ पकड़ कर हंस रहे थे।
बच्चे खड़े तमाशा देख रहे थे। टमाटरों के बाद शहीर ने प्याज, आलू और टींडे भी शाहिद पर बरसाने शुरू कर दिए।
शहीर, शहीर मत करो।
लेकिन वो तो जैसे सुन ही नहीं रहा था। सब्जी रेड़ी वाले अंकल सर पर हाथ रखकर जमीन पर बैठ गए।
हाय अल्लाह, मेरी सब्जियां, ये तावान कौन भरेगा?
जुल्फ़िकार चचा बेबसी में कभी शहीर की तरफ लपकते और कभी शाहिद की तरफ। शहीर की की करता हुआ आगे भागा, शाहिद इसके पीछे था। शहीर एक आइसक्रीम वाले की तरफ बढ़ा। करीब पहुंचते ही इसने रास्ता बदल लिया और शाहिद को डॉज देकर दूसरी जानिब निकल गया। लेकिन शाहिद को समझ ही नहीं आया और सीधा जाके आइसक्रीम वाले की गाड़ी से ज़ोर से जा लगा। आइसक्रीम की गाड़ी बुरी तरह से हिली और सारी कोन्स धड़ाधड़ शाहिद के ऊपर जा पड़ी। गाड़ी ज़ोर से हिलने की वजह से पास खड़े बच्चे जिसके हाथ में आइसक्रीम थी ज़ोर से उसको जा लगी। उसकी आइसक्रीम सीधे जाके इसके मुंह पर लगी। सारा आइसक्रीम से भरा हुआ मुंह और नाक लेकर वो बच्चा हैरान ही रह गया और जोकर का नक्शा पेश करने लगा। शाहिद खड़ा हो गया और दूर खड़े शहीर को ढूंढने के लिए नजरें दौड़ाने लगा और फिर अपना चप्पल उठाकर सीधा शहीर की तरफ लपका। शहीर वहां से हटा और चप्पल इसके पीछे पड़े मुर्गियों की टोकरे पर जा लगी। सारी मुर्गियां शोर मचाती हुई टोकरी से उड़कर बाजार में भागने दौड़ने लगीं।
अल्लाह, मेरी मुर्गियां उड़ा दी।
शहीर कहकहे लगा लगा कर हंस रहा था। चंद ही पल में बाजार का नक्शा ही बदल गया। शाहिद आगे बढ़ा और मुर्गियों की टोकरी से अंडा उठाकर शहीर को मारा। वो सीधा जाके इस मोटे से आदमी के सर पर लगकर टूट गया। इस आदमी ने गुस्से से देखा और उसका गुस्से से बुरा हाल हो गया और शाहिद की तरफ लपका। शाहिद के करीब पहुंच के जैसे ही इसने शाहिद को पकड़ना चाहा, शाहिद शहीर के पीछे दौड़ा। वो मोटा आदमी अपना तवाज़ुन बरकरार ना रखते हुए धप से ज़मीन पर पड़े पानी के मटके के ऊपर जा पड़ा। पानी का मटका टूट गया और वो आदमी पूरी तरह से भीग गया। कई लोग आगे बढ़े और इसे उठने में मदद करने लगे। जब वो बहुत मुश्किल से खड़ा हुआ तो इसके कपड़ों से पानी टपक रहा था और इसकी गुस्से से बुरी हालत थी। बाजार के सारे लोग इसकी हालत पर बुरी तरह से परेशान हो गए और सब बच्चों को पकड़ने में मदद करने लगे।
लेकिन बच्चे किसी के हाथ ही नहीं आ रहे थे। आखिरकार सारे लोग भाग भाग कर थक गए और परेशान होकर बैठ गए। अब भी शहीर और शाहिद एक दूसरे के पीछे थे, जब अचानक से शहीर का पाँव एक खड्डे में पड़ा और वो बुरी तरह से लड़खड़ाकर गिर पड़ा। इसका होंठ फट गया। शाहिद इसके पास पहुंचा, लेकिन इसका खून देखकर वहीं पर रुक गया। वली जो दूर खड़ा सारा तमाशा देख रहा था, आगे बढ़ा और हाथ बढ़ाकर शहीर को ज़मीन से उठाया। एक आदमी एक कुर्सी ले आया। वली भाई ने बच्चे को इस पर बिठाया और जेब से रुमाल निकाल कर इसका खून साफ किया।
बिस्मिल्लाह। बस बस
शहीर रो रहा था।
हो गया।
ये ऐसे ही ठीक है, परेशान करके रखा है, सारे लोगों का इतना नुकसान कर दिया है, अब मैं ये नुकसान भरूंगा।
वालिद की बातें सुनकर शहीर और तेज आवाज में रोने लगा।
रोएंगे उतना ही जख्म बढ़ेगा और खून ज्यादा बहेगा।
वली भाई की बात सुनकर वो थोड़ा सा खामोश हो गया।
ये दोनों इस काबिल ही नहीं कि अपने साथ बंदा घुमाने के लिए लेकर आए। आइंदा मेरे साथ घर से कदम निकाला तो टांगे तोड़ दूंगा।
जुल्फ़िकार चचा ने शाहिद को पकड़कर दो हाथ जड़े तो वो भी गला फाड़ कर रोने लगा। और फिर जुल्फ़िकार चचा लोगों का तावान भरने के लिए आगे बढ़े, सारे लोगों से माजरत की और जिस जिसका जितना जितना नुकसान हुआ था अदा करने लगे। वली ने शहीर के ज़ख्म को साफ किया और फिर एक दुकानदार से दवाई लेकर उसके ज़ख्म पर लगाई।
भाई आपका बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया की कोई बात नहीं है दोस्त, लेकिन जो आप दोनों भाइयों ने आज किया ये बहुत गलत था। कम से कम आपको ये देखना चाहिए था कि आपके वालिद को कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है। आपकी वजह से लोगों का कितना नुकसान हो गया जो अब आपके वालिद भर रहे हैं। ये पैसे उन्होंने कितनी मुश्किल से कमाए होंगे, अंदाज़ा भी नहीं है आपको। और बाजार की हालत देख लें, ये सब ठीक करने में कितना वक्त लगेगा। अब कितने लोगों के लिए मुश्किल हो गई है।
दोनों सर झुकाए खड़े थे।
बहुत माजरत भाई, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुआफ़ी मुझसे नहीं, अपने वालिद से मांगें जिन्हें शर्मिंदगी उठानी पड़ी, और उन लोगों से मुआफ़ी मांगो जिनका नुकसान हुआ है।
वो दोनों वली की बातें सुनकर बहुत शर्मिंदा हो रहे थे। आगे बढ़कर सारे लोगों से माफ़ी मांगने लगे और अपने वालिद से भी माफ़ी मांगी। जुल्फ़िकार चचा वली के पास आए और बोले,
वली बेटा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने इन दोनों को समझाया। खुश रहे बेटे।
शुक्रिया की बात नहीं है चचा, बस बच्चों को जब खुली छूट दी जाए तो यही करते हैं फिर।
हाँ, मुझे एहसास हो रहा है।
ये कहकर जुल्फ़िकार चचा ने वली के सर पर हाथ फेरा और दोनों बेटों को साथ लेकर अपने रास्ते चल पड़े। वली भी इनके पीछे रवाना हो गया।
इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।